हेलो दोस्तों, तो आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की सीबीएसई साइंस की बुक से लिया गया है, page number 118 से ये क्वेश्चन है। ठीक है, चैप्टर का नाम है force and law of motion. तो इस चैप्टर में थियोरेटिकल क्वेश्चन है, मतलब आपको आंसर लिखने हैं। तो चलो फिर देखते हैं क्वेश्चन हमसे क्या पूछता है। Which of the following has more inertia. Question में हमसे पूला-, पूछा है कि किसमें सबसे ज्यादा इनर्शिया होता है। पहला क्वेश्चन बोला है a rubber ball and a stone of same size. तो इसमें बोला है कि जो रबर का बॉल होगा और जो स्टोन होगा वो दोनों की साइज सेम सेम हो, तो किसमें सबसे ज्यादा इनर्शिया लगेगा, रबर के बॉल में या स्टोन में। तो जिसको आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में करके बताए फटाफट, तब तक मैं अगला क्वेश्चन पढ़ता हूँ। अगला होता है a bicycle and a train. एक साइकिल में, है ना, एक साइकिल में सबसे ज्यादा इनर्शिया लगेगा या फिर एक ट्रेन में सबसे ज्यादा इनर्शिया लगेगा। इसमें पूछा है कि या तो एक फाइव रुपी का कॉइन और एक एक रुपये का कॉइन है, तो दोनों में किसमें सबसे ज्यादा इनर्शिया लगेगा, फाइव रुपए के कॉइन में या एक रुपए के कॉइन में। तो चलो जिसको जिसको आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में बताओ, और जिसको जिसको नहीं पता है वो थोड़ा सा देख लो। देखो Newton first law of motion में जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ होता है उसे कहा जाता है law f inertia. ठीक है, law f inertia तीन प्रकार का होता है, एक इनर्शिया ऑफ रेस्ट, एक इनर्शिया ऑफ मोशन और एक inertia of direction. Inertia of rest क्या होता है कि कोई भी बॉडी जो है अगर वो रुकी है, कोई भी बॉडी जो है अगर वो रुकी है तो वो रुकी ही रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल force अप्लाई नहीं हो, उसकी जो टेंडेंसी होगी वो रेस्ट में ही रहने की होगी। इसी प्रकार से जो इनर्शिया ऑफ मोशन होता है उसमें कोई ऑब्जेक्ट है अगर वो मोशन कर रहा है तो वो मोशन करना ही चाहेगा। ठीक है, और तीसरा होता है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट, अ, मूव कर रही है तो मूव ही करती रहेगी। तो ये होता है इनर्शिया ऑफ मोशन। अब मैं आपको बताता हूँ इनर्शिया ऑफ मोशन जो होता है वो, यानी कि इनर्शिया जो होता है वो मास पे डिपेंड करता है। इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है? मास पे डिपेंड करता है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना बड़ा है या इतना छोटा है, ठीक है, उस पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आपको बस ये देखना है कि चाहे वो रबर बॉल हो या स्टोन हो, किसका मास सबसे ज्यादा होगा। देखो अगर आप इतने बड़े रबर बॉल को और स्टोन को अगर वजन करोगे तो स्टोन का वेट ज्यादा आएगा, मतलब उसका मास ज्यादा है। ठीक है, उसका मास ज्यादा है, तो जिसका मास ज्यादा होगा उसी पर इनर्शिया ज्यादा लगेगा। फिर से सुन लो, जिसका मास ज्यादा होगा उसी पे इनर्शिया लगेगा। The object which has greater mass, uh, applies greater inertia. तो यहाँ पे लिखेंगे a stone, a stone exert more inertia, a stone exert more inertia because The mass of stone, the mass of stone is greater than rubber ball. ठीक है, इसका आंसर क्या होगा हमारा? A stone exert more inertia because the mass of stone is greater than the rubber ball. Rubber ball से स्टोन का इनर्शिया ज्यादा होगा, इसीलिए जो स्टोन होगा उस पर ज्यादा इनर्शिया लगे। दूसरा क्वेश्चन में हमसे बोला है अब बाइसिकल एंड अ ट्रेन। तो अब आप बताओ कि बाइसिकल का ज्यादा मास होगा कि ट्रेन का? ऑब्वियसली ट्रेन का होगा। सो यहाँ पर आंसर आएगा a train exert greater inertia because the mass of train is larger, R is greater. इसी प्रकार से फाइव रुपए का कॉइन जो होता है वो उसका मास ज्यादा होगा और एक रुपए का कॉइन जो होगा उसका मास फाइव रुपए के कॉइन से कम होगा। सो a five rupee coin exert more inertia because because the mass of five rupee coin five rupee coin is more than one rupee coin. ठीक है, दिखाई दे रहे हैं? तो यहाँ पर होगा a five rupee coin exert more inertia because mass of five rupee coin is more than mass of one rupee coin. तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया, स्टोन का मास ज्यादा होगा इसलिए उस पर इनर्शिया ज्यादा लगेगा, ट्रेन का मास ज्यादा होगा इसलिए ट्रेन पे इनर्शिया ज्यादा लगेगा, और फाइव रुपी कॉइन का मास ज्यादा होगा इसलिए उस पर इनर्शिया ज्यादा लगेगा। ये क्वेश्चन नंबर दो है, क्लास नाइन्थ की साइंस की मैथ की बुक से लिया गया है, page number हंड्रेड एंड एटीन से page number एक सौ अट्ठारह से ये क्वेश्चन लिया गया है। चूंकि ये क्वेश्चन बहुत बड़ा था इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को पहले ही लिख लिया है ताकि थोड़ा टाइम पास ना हो। यहाँ पे लिखा गया क्वेश्चन नंबर टू, In the following example try to identify the number of times the velocity of the ball change. इस क्वेश्चन में हमसे ये बताना है कि बॉल की जो वेलोसिटी है वो कितनी बार चेंज हुई, ठीक है। बॉल की जो वेलोसिटी है वो कितनी बार चेंज हुई, हमें बस ये बताना है। और आगे क्वेश्चन को पढ़ते हैं। A football players kicks a football to another players of his own team who kicks the football towards the goal. The goalkeeper of opposite team collects the ball and kicks it towards a player of his own team. Also identify, मतलब दूसरी भी चीज आइडेंटिफाई करनी है। Also identify the agent supplying the force in each case. अब यहाँ पर आपको दो बातें तो बिल्कुल थोड़ा कम समझ में आई होंगी। पहला ये है कि ये एजेंट क्या होगा यहाँ पर। देखो एजेंट वही होगा कि जो force है वो किसके कारण बदला, ठीक है, जो वेलोसिटी है वो किसके कारण बदला, force किसने लगाया, वही हमारा एजेंट होगा। तो एक बात तो ये हो गई। और दूसरा यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है इसको पढ़ के, ये वाले जो पैराग्राफ है इसको पढ़ के हमें क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमें क्या बताना है, एक तो एजेंट बताना है कि किसके, किसने force लगाया, किसके कारण वेलोसिटी चेंज हुई, और दूसरा कितनी बार चेंज हुई। तो देखो पहली बार आप फुटबॉल प्लेयर है ना, तो पहले बार जो था जिसकी वजह से ये जो, अ, वेलोसिटी चेंज हुई है, वैसे तो मैं आपको बता दूं टोटल चार बार इसकी वेलोसिटी चेंज हुई है। टोटल कितनी बार इसकी वेलोसिटी चेंज हुई है, सो फोर टाइम्स, है ना। पहला ये है कि फर्स्ट प्लेयर यानी कि ये जो फुटबॉल प्लेयर था, है ना, इसको लिखते हैं आ फुटबॉल प्लेयर। क्या लिखते हैं, a football player, a football player. तो आ फुटबॉल प्लेयर ने जब आ force को अप्लाई करा अपने ही टीम के दूसरे प्लेयर की तरफ, तो वहां पर एक बार वेलोसिटी चेंज हुई। उसका एजेंट कौन था, तो उसका एजेंट था आ फुटबॉल प्लेयर। यानी कि पहली बार का एजेंट कौन था, आ फुटबॉल प्लेयर। इसने force लगाया फुटबॉल पर और तब जाके फुटबॉल की वेलोसिटी चेंज हुई। दूसरे में अगर हम बात करते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो जो ये आ फुटबॉल प्लेयर था, इसने फुटबॉल को किसकी तरफ किक किया था, तो अनदर प्लेयर की तरफ किक किया था, अनदर प्लेयर की तरफ किक किया था। तो जब ये वाला जो उसी टीम का प्लेयर है, इसने जब फुटबॉल को रिसीव किया तो वो भी तो किक करेगा फुटबॉल को, तो यानी कि दूसरा एजेंट कौन होगा, अनदर प्लेयर, और ये भी बॉल को क्या करेगा, किक करेगा अपनी टीम की तरफ, तो यहाँ भी वेलोसिटी चेंज होगी। तो दूसरी बार जो वेलोसिटी चेंज होगी वो अनदर प्लेयर के फुटबॉल पे किक करने की वजह से होगी। तो यहाँ पर एजेंट कौन होगा, अनदर प्लेयर होगा, ठीक है।
दूसरी बार जो वेलोसिटी चेंज हो रही है उसका एजेंट कौन होगा? अनदर प्लेयर होगा। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा आगे। अब ये जो अनदर प्लेयर है, ये जो फुटबॉल को किक कर रहा है तो किधर को किक कर रहा है? तो ये गोल की तरफ किक कर रहा है। फुटबॉल प्लेयर में गोल की तरफ एक गोलकीपर होता है जिसका काम होता है फुटबॉल को पकड़ने का, ठीक है। तो द गोल कीपर है ना, अब ये आ जाएगा इस बार goalkeeper of opposite team collects the ball. तो ध्यान से देखना, मान लो बॉल ऐसे आ रही है और जो गोलकीपर है ये जब बॉल को पकड़ेगा तो बॉल को रोकेगा ना, बॉल रुकेगी, तो मतलब बॉल कुछ वेलोसिटी से आ रही थी, रुकी तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई? जीरो। नेट वेलोसिटी कितनी हो गई? जीरो। कब? जब गोलकीपर ने बॉल को कलेक्ट किया। तो तीसरी बार जो वेलोसिटी चेंज होती है वो गोलकीपर की वजह से चेंज होती है। गोलकीपर कौन सा? अपोजिट टीम का। तो जो इस बार एजेंट होगा वेलोसिटी चेंज होने का वो कौन होगा? गोलकीपर ऑफ अपोजिट टीम। तो तीसरी बार वेलोसिटी चेंज हुई, किसके कारण चेंज हुई? गोलकीपर के बॉल को रोकने की वजह से। तो लिखा हुआ when goalkeeper of opposite team collects the ball apply some force on it. जब आप बॉल रोकते हो तो कुछ ना कुछ force लगाते हो opposite direction of the ball, तो वहां पर आप बॉल की वेलोसिटी को। फाइनली जो चौथी वेलोसिटी चेंज होती है चौथी बार, वो होती है कि गोलकीपर ने अब तो बॉल को पकड़ लिया, तो अब वो उसको किक भी तो करेगा। किसकी तरफ किक करेगा? अपनी टीम की तरफ, है ना। जिसको फुटबॉल का थोड़ा भी ज्ञान होगा उसको पता होगा। यहाँ से आगे लिखा है कि the goalkeeper of opposite teams collect the ball. Goalkeeper ने जो अपोजिट टीम का था बॉल को कलेक्ट कर लिया। कलेक्ट करने के बाद बॉल की जो नेट वेलोसिटी थी वो जीरो हो गई, रुक गई। एंड किक इट टुवर्ड्स, कौन किक कर रहा है? यही गोलकीपर ही किक कर रहा है। किधर, किधर को किक कर रहा है? Towards a player of his own team. अपने ही टीम के एक खिलाड़ी की तरफ बॉल को किक कर रहा है। तो चौथी बार जो वेलोसिटी चेंज हो रही है वो गोलकीपर के द्वारा चेंज हो रही है। तो यहाँ पर एजेंट कौन होगा? एजेंट होगा गोलकीपर। यानी कि मैं इसको एक बार फिर से समरी बता देता हूँ। पहली बार जो आप फुटबॉल प्लेयर था उसने बॉल को किक किया अपने टीम के दूसरे अनदर प्लेयर की तरफ। तो पहला बार जो वेलोसिटी चेंज हुआ आप फुटबॉल प्लेयर की कारण हुआ, इसमें एजेंट कौन होगा? आप फुटबॉल प्लेयर होगा। दूसरी बार जो वेलोसिटी चेंज हुआ, ये जो अनदर प्लेयर था इसने बॉल को गोल की तरफ किक किया, तो दूसरी तरफ वेलोसिटी जो चेंज हुई उसका एजेंट था अनदर प्लेयर। तीसरी बार क्या हुआ कि इसने जो बॉल को, अ, गोल की तरफ फेंका था, किक किया था, तो गोलकीपर वहां पर खड़ा था, उसने बॉल को पकड़ा, बॉल को कलेक्ट किया। तो कलेक्ट करने का मतलब बॉल की नेट वेलोसिटी जो थी वो जीरो हो गई, बॉल रुक गई। उसके बाद ये गोलकीपर बॉल को अपने पास थोड़ी रखेगा, उसने किक किया अपने ही टीम के दूसरे प्लेयर की तरफ। जो नेट वेलोसिटी होगी हमारी चेंज होगी वो फोर टाइम्स चेंज होगी। कितनी? फोर टाइम्स। तो फाइनली हम चाहें तो एक लाइन लिख सकते हैं, therefore Velocity of football changes four times, changes four times. कितनी बार? फोर टाइम्स। तो ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। आप इस वीडियो को राइट डाउन कर लें या वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। आ, इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है page number 118 में, और क्वेश्चन नंबर थ्री है इस वीडियो में। आओ हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या है। क्वेश्चन में बोला explain why some of the leaves may get detached from a tree if we vigorously shakes its branch. ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, इसका थियरी में आंसर करना है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को अंत तक देखें और काफ़ी ध्यान से देखें। देखो यहाँ पर बोला है कि डिटैच, डिटैच्ड का मतलब होता है कि अलग होना, है ना। डिटैच का मतलब क्या होता है? अलग होना। और लिखा है विगोरसली, विगोरसली का मतलब तेजी से, खूब ते, खूब तेजी से पेड़ को हिलाना है। और सेकंड का मतलब होता है हिलाना। तो मतलब अगर किसी पेड़ को हम खूब तेजी से हिलाने लगे हैं ना, जैसे मैं अभी अपना हाथ हिला रहा हूँ, खूब तेजी से अगर हम किसी भी पेड़ को हिलाने लगे तो देखते हैं हम उसकी कुछ पत्तियां गिर जाती हैं, सारी नहीं कुछ गिर जाती हैं। क्यों गिर जाती हैं, क्या रीज़न है उसका? देखो आपने newton's first law of motion में पढ़ा है, newton's first law of motion को कहते हैं law f inertia. और जितने भी व्यूअर्स, जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग बताइए कि law f inertia कितने प्रकार का होता है। फटाफट कमेंट बॉक्स में करके बताओ। आजकल पढ़ाई नहीं हो रही है ना, थोड़ा लग जाओ बढ़िया से। देखो law f inertia तीन प्रकार का होता है। पहला होता है लॉ inertia ऑफ रेस्ट, दूसरा होता है इनर्शिया ऑफ मोशन, और तीसरा होता है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। पर हम सिर्फ और सिर्फ पहला लॉ इस्तेमाल करेंगे, which is law of inertia of rest. यानी कि इनर्शिया ऑफ रेस्ट का जो स्टेटमेंट होता है, if an object is in rest it continuously tend to remain in rest when unless and applied an unbalanced external force. कोई भी ऑब्जेक्ट जो है अगर रेस्ट में है, रेस्ट का मतलब होता है रुका होना। कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो रुका हुआ है तो रुके ही रहना चाहेगा जब तक हम उस पर कोई force अप्लाई नहीं करेंगे। ठीक है, उसकी टेंडेंसी होती है, उसका मन होता है कि नहीं भाई हम जाएंगे नहीं, तुम कितना भी खींच के ले जाओ। इसका एग्जाम्पल होता है कि जब हम बाइक पे बैठे हैं और बाइक चलना शुरू करती है तब हम पीछे की तरफ जाते हैं। उसका रीजन क्या है? क्योंकि हम पहले बैठे थे तो पीछे थे ना, बाइक आगे बढ़ी तो हम पीछे वाली पोजीशन को ऑब्टेन करना चाहते हैं। तो ये इनर्शिया ऑफ रेस्ट है। यही कारण है कि जो पेड़ों की पत्तियां होती हैं वो उनको जो जब खूब तेजी से हिलाओ तो वो गिरने लगती हैं। पढ़ते हैं इसको।
Answer, when the branches of tree shaken vigorously the leaves tend to remain in the state of rest. जब हम किसी भी पेड़ की ब्रांचेज को खूब तेजी से हिलाते हैं, झकझोरते हैं, तो उसकी पत्तियां जो होती हैं वो रेस्ट में रहना चाहती हैं, रुकी रहना चाहती हैं। And get detached from tree when position of the branch change. और जब ब्रांच का पोजीशन चेंज होता है, जैसे पत्ती यहाँ पर है, मान लो ये आपकी पत-, ब्रांच है और ये इसमें पत्ती लगी हुई है, मेरा जो फिंगर है ये पत्ती है, तो जब हम ब्रांच को ऐसे हिलाएंगे तो पत्ती यहीं रहना चाहेगी, इसीलिए ब्रांच आगे चला जाता है और पत्ती नीचे गिर जाती है, क्योंकि वो स्टेट ऑफ रेस्ट को रे-, आ, रिमेन रहना चाहती है, रुके रहना चाहती है। And get detached from the tree when the position of the branch change. तो जैसे ही पोजीशन, ब्रांच की पोजीशन को चेंज करते हैं तो ब्रांच तो आगे बढ़ जाता है, लेकिन पत्ती वहीं रहना चाहती है। अब इतना लंबा चौड़ा कौन लिखे, देखो जिसको इतना लंबा चौड़ा लिखना है वो लिख ले, जिसको नहीं लिखना वो सीधे लिख सकता है। Due to inertia of rest, inertia of rest के कारण पत्ती जो होती है वो नीचे गिर जाती है। ठीक है, तो ये बहुत ही छोटा आंसर है। अब आपको जो भी अच्छा लगे आप वो लिख लो। क्वेश्चन नंबर 4 है, पेज नंबर 118 पर मिल जाएगा आपको, 118 नंबर पेज पर मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, Why do you fall in the forward direction when a moving bus brakes to a stop? आप क्यों आगे गिरने क्यों हो जाते हो जब कोई बस है वो मूव कर रही थी और उसने ब्रेक लगा दिया। जैसे हम बस में ऐसे खड़े होते हैं और अगर बस ने ऐसे ब्रेक लगा दिया तो हम ऐसे आगे की तरफ क्या हो जाते हैं, झुक जाते हैं। क्यों झुक जाते हैं ये हम पढ़ेंगे इसमें। दूसरा कह रहा है कि and fall backward when it accelerate from rest. Accelerate from rest का मतलब यह है कि जब बस चलने लगती है तो हम देखो मान लो हम बस में ऐसे खड़े हैं, जब बस चलने लगती है तो हम ऐसे झुक जाते हैं। क्यों हो जाते हैं भाई ऐसा? हम्म, तो ऐसा इसलिए हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर इनर्शिया लगता है। कौन सा इनर्शिया लगता है? Inertia of rest and inertia of motion. वैसे तो जो इनर्शिया होता है यानी कि जो law f inertia होता है वो तीन प्रकार का होता है, inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. यहाँ पर हम पढ़ेंगे inertia of rest and inertia of motion. तो पहले वाले में कह रहा है कि देखो बस चल रही थी, पहले वाले में क्या था, बस चल रही थी और हम बस में खड़े थे, तो जो हमारा पैर वाला पोर्शन होता है नीचे वाला वो बस के कांटेक्ट में होता है और हमारा जो ये ऊपर वाला पोर्शन होता है वो एयर में होता है, हवा में होता है। तो बस जब आगे की तरफ भागती है तो हमारी बॉडी भी आगे की तरफ भागने को चाहती है, उसकी टेंडेंसी क्या होती है कि आगे की तरफ भागना। लेकिन बस ने अचानक से ब्रेक लगा दिया तो हमारी तो टेंडेंसी में ब्रेक लग गई, टेंडेंसी तो हमारी वही रहेगी आगे जाना, तो इसीलिए हम थोड़ा सा आगे जाते हैं, बहुत ज़्यादा आगे नहीं जाते, बहुत ज़्यादा जाएंगे तो फिर गिर जाएंगे। ठीक है, तो इसका रीजन क्या होगा, We fall in the forward direction when a moving bus brakes to a stop. जब कोई चलती हुई बस है या चलती हुई गाड़ी है वो ब्रेक लगाती है तो हम आगे की तरफ झुक जाते हैं due to inertia of motion. किस कारण? Due to inertia of motion. किसके कारण? इनर्शिया ऑफ मोशन के कारण। आज से जान लो, ठीक है, कि चलती बस में हम आगे की तरफ क्यों गिरते हैं, क्योंकि वहां पर इनर्शिया ऑफ मोशन लगता है। हिंदी में इसको कहते हैं जड़त्व गति का नियम, है ना। इनर्शिया को हिंदी में कहते हैं जड़त्व और मोशन को कहते हैं गति। तो जड़त्व गति के कारण, इनर्शिया ऑफ मोशन के कारण हम जो है आगे की तरफ गिर जाते हैं। दूसरे में बोला है and fall backward when it accelerate from rest. तो इसका आंसर होगा we fall in the backward direction when bus accelerate from rest due to inertia of rest. जब बस रुकी है, ऐसे रुकी है और हम यहाँ पे खड़े हैं, बस अचानक से चलना शुरू होती है तो हम ऐसे पीछे की तरफ झुक जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनर्शिया ऑफ रेस्ट लगता है। क्या लगता है? इनर्शिया ऑफ रेस्ट लगता है। देखो ये मान लो बस का सरफेस है और ये मान लीजिए हम खड़े हैं, है ना, सर यानी कि मार्कर, सर तो मार्कर बन गए। तो सर का जो पैर होगा, देखो ये मान लो हमारा पैर है, सर का जो पैर है वो बस के सरफेस की कांटेक्ट में रहेगा, बस आगे भागेगी तो ये जो सर हैं ये चाहेंगे रुकना, यानी कि रेस्ट में रुकना चाहेंगे, मार्कर है ये रेस्ट में रुकना चाहेगा, तो बस आगे बढ़ेगी तो ये पीछे की तरफ झुक जाएंगे। इसी को कहते हैं इनर्शिया ऑफ रेस्ट, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर दो कारण होंगे, एक होगा इनर्शिया ऑफ मोशन और एक होगा इनर्शिया ऑफ रेस्ट। तो आज से आप समझ गए होंगे कि जब आप चलती हुई गाड़ी में आगे की तरफ झुकते हैं तो इनर्शिया ऑफ मोशन होता है, और गाड़ी के चलने से जब आप पीछे की तरफ झुकते हैं तो इनर्शिया ऑफ रेस्ट होता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला है तो कंजूसी मत करना, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब तो कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।